My dear students, एक बार फिर से आपके लिए लेकर आया हूँ Painting सब्जेक्ट से MUGHAL SCHOOL OF ART के कुछ बड़े इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। बस आप मुझे कहते जाइए और मैं आपके लिए वीडियो बनाता जाऊँ, यही मुझे सबसे अच्छा लगता है कि आप मुझे आ, बोलते हैं कि सर आप ये वीडियो बना दीजिए और जो मेरी टीचिंग सब्जेक्ट है वो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आता हूँ। दूसरी वीडियो की तरह ये वीडियो भी आपको मिलेगी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के साथ, फिलअप्स और साथ में कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन या नोट्स आप उन्हें बोल सकते हैं। और आप मुझे मेरी इंस्टाग्राम आईडी पर भी फॉलो कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। और इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखिए दूसरी वीडियोस के लिए, या फिर मेरे चैनल की प्लेलिस्ट सेक्शन को विजिट कीजिए। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए क्या है। MUGHAL SCHOOL OF ART is a mixture of, अब मिक्सचर बताना है किस स्कूल ऑफ आर्ट को बना के मिलके बना है, तो फिल इन द ब्लैंक में ऑप्शन डालने हैं Indian and Persian, Indian and Pahari, या फिर राजस्थानी एंड मुगल, या मुगल एंड डेक्कन। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए, तो हम कहेंगे जो MUGHAL SCHOOL OF ART है वो मिक्सचर है इंडियन और पर्शियन स्कूल ऑफ आर्ट का, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। तो करेक्ट आंसर हुआ यहाँ पर ऑप्शन ए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू के लिए। In the MUGHAL SCHOOL OF ART the general ornamentation and border decoration was of. जो जनरल ऑर्नामेंटेशन का मतलब क्या होता है कि थोड़ी बहुत जो आ, उस Painting को अच्छा बनाने के लिए काम किया गया, या फिर जो बॉर्डर की डेकोरेशन है वो किस कलर की होती थी, black and blue, Persian style, Pahari style, Deccan style. तो यहाँ पर कहेंगे कि हम जो राइट आंसर है वो है पर्शियन स्टाइल में होती थी एक्चुअल में वो, क्योंकि इफेक्ट भी पर्शियन स्टाइल का इस पर था MUGHAL SCHOOL OF ART पर। अब चलते हैं क्वेश्चन थ्री के लिए। Who was the best painters of all the time during MUGHAL SCHOOL OF ART? MUGHAL SCHOOL OF ART के टाइम में हर टाइम का जो बेस्ट पेंटर किसे आप कहेंगे, तो ऑप्शन आपके सामने है बसावन को, मिस्किन को, बेहज़ाद को या फिर दौलत को। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है ये क्रेडिट जाता है, यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे बेहज़ाद जो है वो बेस्ट जो है पेंटर थे MUGHAL SCHOOL OF ART में अगर हम कंसीडर करें किसी को। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Who is also known as Raphael of the East? Raphael of the East का टाइटल किसे दिया गया है, तो ऑप्शन आपके सामने है, फिर से बसावन है, मिस्किन है, बेहज़ाद है, या फिर लास्ट ऑप्शन आपके सामने है दौलत। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए, यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है यस ऑफ कोर्स बेहज़ाद। फिर से कहेंगे ऑप्शन सी, जिनको टाइटल दिया गया था राफेल ऑफ द ईस्ट का। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Behzad was a painter in the court of, वो किन की कोर्ट में पेंटर थे, तो ऑप्शन आपके सामने है सुल्तान हुसैन मिर्जा, शाहजहां, औरंगजेब, या लास्ट ऑप्शन आपके सामने है बहादुर शाह। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर हम कहेंगे जो राइट आंसर आना चाहिए वो सुल्तान हुसैन मिर्जा करेक्ट होगा। जो बेहज़ाद हैं वो पेंटर थे in the court of Sultan Hussain Mirza. थोड़ा सा आपको अजीब सा लग रहा होगा, लेकिन this is the right answer. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, who was the founder of Mughal empire in India? Mughal empire के फाउंडर कौन थे इंडिया में? ये थोड़ा सा डिफरेंट है, आर्ट से हटके क्वेश्चन है, लेकिन आपके सब्जेक्ट का ही एक पार्ट है, तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है और राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो हम कहेंगे जो फाउंडर रहे हैं मुगल एम्पायर के इंडिया में वो हैं यस बाबर। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। आप चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, लेकिन ये भी बता दूं कि Babur was from Timur family. अब चलते हैं क्वेश्चन सेवन के लिए। Where did Humayun spend thirteen years in exile? Humayun ने तेरह साल का वक्त जो बिताया था, एग्जाइल होती है देश से बाहर, तो वो कहाँ पर बिताया था? तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर क्या होना चाहिए। यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ईरान में उन्होंने थर्टीन इयर्स का टाइम बताया था, क्योंकि वो उसका रीज़न क्या है कि शेरशाह सूरी से वो हार गई थी। इनफैक्ट यहाँ भी कहें कि अगर बाबर की डेथ के बाद हुमायूं जो है उनको निकाला गया बाहर, तो शेरशाह सूरी के द्वारा फ्रॉम इंडिया वो है फिफ्टीन थर्टी टू फोर्टी तक और फिर फिफ्टीन फिफ्टी फाइव टू फिफ्टी सिक्स तक, ये टाइम पीरियड था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। The first series of Dastan Amir Hamza ये कब स्टार्ट हुई थी या किसके टाइम में स्टार्ट हुई थी? तो यहाँ पर ऑप्शन आपके सामने गिवन है और राइट आंसर क्या होना चाहिए। बाबर के टाइम में, शाहजहां के टाइम में, औरंगजेब के टाइम में या फिर हुमायूं के टाइम में। तो दास्तान अमीर हमजा जो है वो स्टार्ट हुई थी हुमायूं के वक्त। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर है। और कितना वक्त लगा था? 25 इयर्स का टाइम लगा था कंप्लीट होने में इसको। अब चलते हैं क्वेश्चन नाइन के लिए। मीर सैयद अली तबरेज़ और ख्वाजा अबू अब्दुल सामद हम कहें जो शिराज हैं, were from which school of art, वो किस स्कूल ऑफ आर्ट से थे? तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है और यहाँ राइट आंसर क्या होना चाहिए। यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है yes of course Behzad school of art से थे वो। तो अब चलते हैं क्वेश्चन टेन के लिए। Ain Akbari is the creation of, ये किसकी क्रिएशन है आईने अकबरी? तो I think so ये तो बहुत सिंपल आंसर है, आपने पहले भी पढ़ा होगा अगर आप Painting सब्जेक्ट की बात ना भी करें तो। तो यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे आईने अकबरी के जो क्रिएटर हैं वो हैं अबुल फजल। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। और ये भी आपको थोड़ा सा एडिशनल इन्फॉर्मेशन में बता देता हूँ कि आईने अकबरी के अकॉर्डिंग अगर चलें तो 1400 इवेंट्स पेंट किए गए थे आईने अकबरी में, तो बहुत बड़ी बात हो जाती है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। What was the aim of Deen Ilahi, जो कि एक नया रिलीजन था जिसको अकबर ने स्टार्ट किया था। तो यहाँ पर ऑप्शन आपके सामने है टू कॉम्प्रोमाइज़, या फिर नेक्स्ट है सुलह कुल, नेक्स्ट ऑप्शन है टू कंट्रोल, या लास्ट ऑप्शन है ए और बी, दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर राइट होने चाहिए। तो यहाँ पर राइट आंसर है दीन इलाही का जो एक नया धर्म जो चलाया था अकबर ने, उसका मतलब था टू कॉम्प्रोमाइज़ और साथ में सुलह कुल, दोनों ही ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है जिसमें ए और बी राइट होंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन ट्वेल्व के लिए। In whose reign the artist were encouraged to paint birds, flowers and animals. No doubt पहले भी पेंट किए जाते रहेंगे, लेकिन किसके रीन में, किसके राज में आर्टिस्ट को कहा गया कि आप बर्ड्स, फ्लावर्स एंड एनिमल्स को पेंट कीजिए? ऑप्शन आपके सामने है जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब या बहादुर शाह।
तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो क्या है? यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे जहांगीर के टाइम में ऐसा हुआ था जब आर्टिस्ट को एनकरेज किया गया कि वो बर्ड्स, फ्लावर्स और एनिमल्स को पेंट करें। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Which one of the followings is a famous fable book? इनमें से कौन सी जो फेमस फेबल बुक है, ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो यहाँ पर हम कहेंगे जो राइट आंसर है वो है yes of course option D Anwar Sunahli. Anwar Sunahli उस बुक का नाम है जो कि एक फेमस फेबल बुक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 के लिए। अब फेबल तो आपको पता ही होगा, कहानियाँ जो होती हैं। Shahjahan was the lover of, Shahjahan किसका लवर था? मुगल आर्ट का या फिर आर्किटेक्चर का या फिर नेचर का या लास्ट ऑप्शन है वॉर, या उसे वॉर करना बहुत पसंद था। तो यहाँ पर right answer yes of course यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन बी, मुगल जो सम्राट कह सकते हैं, बादशाह कह सकते हैं, शाहजहां आर्किटेक्चर के लवर थे और आपने देखा ही होगा उन्होंने तो बहुत सारी जो जैसे ताजमहल को बनवाया या फिर हम कहें, अ, रेड फोर्ट जो है, तो ऐसे ही बहुत सारे फोर्ट्स भी उन्होंने बनवाए थे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। What is the most most important characteristics of Mughal art? Mughal art की सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या कही जा सकती है? तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर क्या होना चाहिए? डिफरेंट कलर्स हैं, डिफरेंट डिज़ाइंस हैं, प्रोफाइल ऑफ फेसेस है या फिर ब्लू स्काई है। तो मुगल आर्ट में जो सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स आपको नजर आएगी वो आएगी profile of faces, option C, जैसे कि इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट अभी आपको मिलने वाला है। So most of the faces are एक चैजम, और एक चैजम का मतलब क्या होता है? यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए? इसे आप चश्म भी कह सकते हैं, एक चश्म। तो राइट आंसर क्या होगा? लार्ज आइज और प्रोफाइल, सिंगल आइड और प्रोफाइल लाइक ए फैल्कन, या लास्ट ऑप्शन है लाइक ए सी ग्रीन। तो यहाँ पर जो सभी ऑप्शंस को देखें तो हम कहेंगे जो राइट आंसर है एक चश्म का मतलब हो सकता है सिंगल आइड और प्रोफाइल, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। और ऐसे ही ईरानियन Painting की अगर बात करें, वहाँ, अ, डेड चश्म का मतलब होता है वन एंड हाफ आई, ऐसे फेसेस ड्रॉ किए जाते थे वन एंड हाफ आई वाले, तो वो ईरानियन Painting भी अक्सर देखने को मिलेगा आपको। In whose reign maximum paintings of historical scenes were done. Maximum paintings of historical scenes ये किसके टाइम पीरियड में हुआ? तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है, यानी किस बादशाह के टाइम में हुआ था? तो ये हुआ था अकबर बादशाह के टाइम में, जब हिस्टोरिकल सीन्स वाली Painting जो है सबसे ज़्यादा की गई, मैक्सिमम पेंटिंग्स जो हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन 18 के लिए। Who among the followings, uh, was the best bird painter? इनमें से सबसे बेस्ट बर्ड पेंटर आप किसे कहेंगे? तो ऑप्शंस को देखिए, यहाँ पर क्या होना चाहिए राइट आंसर।
फर्स्ट ऑप्शन उस्ताद मंसूर, फिरदौसी, मनसुख या फिर दसवंत। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए है, जो बेस्ट बर्ड पेंटर है वो है उस्ताद मंसूर। और most of the paintings have calligraphy in, calligraphy होती थी। कैलीग्राफी का मतलब क्या होता है, जैसे एक Painting है, Painting के ऊपर पेंटर का नाम आ गया या बादशाह का नाम आ गया या नीचे कुछ और लिख दिया गया, वो कैलीग्राफी किस कलर में होती थी, जो हैंड राइटिंग होती थी वो किस कलर में थी, तो वो होती थी ब्लैक इंक में। तो यहाँ पर हम कहेंगे ऑप्शन बी राइट आंसर है। इवन आर्टिस्ट का नाम वो भी लिखा जाता था बड़े सुंदर तरीके से। कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धना, ये एक Painting है किस आर्टिस्ट के द्वारा, तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है। यहाँ पर उस आर्टिस्ट का आप, आपको नाम बताना है। तो कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धना ये Painting किसकी है, तो यहाँ पर हम कहेंगे जो राइट आंसर है वो है artist, yes of course Mysskin. Artist Mysskin ने ये बनाई थी कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धना, और ये एक वर्टिकल Painting भी है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Most of the figures one so one and half eye, जिसे हम कहेंगे डेड चशम, is shown. ये किस चीज़ का इन्फ्लुएंस आपको नजर आएगा इसमें, यानी which is the influence of, आपको बताना है किस चीज़ का इन्फ्लुएंस है। तो ऑप्शन आपके सामने है पर्शियन आर्ट का, इंडियन आर्ट का, राजस्थानी आर्ट का, या फिर लास्ट ऑप्शन है डेक्कन आर्ट का। तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पर हम कहेंगे जो करेक्ट आंसर है वो है पर्शियन आर्ट का। ये इफेक्ट है, ये ऑलरेडी ऊपर भी थोड़ा सा हिंट दिया जा चुका है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Falcon on a bird rest is a painting by the artist, ये Painting है किस आर्टिस्ट के द्वारा, तो यहाँ पर हम कहेंगे इस Painting को बनाने का क्रेडिट जाता है falcon on a bird rest जो है इसका क्रेडिट जाता है उस्ताद मंसूर को। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। The title Nadirul Asr is awarded to, ये टाइटल किसको दिया गया है, तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है और राइट आंसर क्या होना चाहिए। सो ये कहेंगे ये टाइटल जाना चाहिए, फिर से हम कहेंगे उस्ताद मंसूर को ये टाइटल दिया गया था नादिरुल असर का। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। What does the term Bahri means, बहरी बहरी क्या होना चाहिए, इसका मतलब क्या होगा, तो ऑप्शन आपके सामने है। एक Painting में एक्चुअल में ये वर्ड नजर आया है, तो इस वर्ड का मीनिंग क्या है, तो इस वर्ड का मतलब है, यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन बी फैल्कन इसे कहेंगे, और उत्तम का मतलब होता है एक्सीलेंट। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Kabir and Raidas is a miniature painting painted by, तो इस Painting को बनाने वाले कौन हैं, तो हम कहेंगे इस Painting को बनाने का क्रेडिट जाता है उस्ताद फ़कीरुल्लाह खान को। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं इसी से रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन है। Kabir and Raidas is a miniature painting painted by Ustad Fakirullah Khan on the request of, यानी ये किसकी रिक्वेस्ट पे बनाई गई थी, तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर इस Painting को बनाने का जो कहते हैं कि किसकी रिक्वेस्ट पे बनाई गई थी वो थे yes of course Dara Shikoh. Option D यहाँ पर राइट आंसर है। So marriage procession of Dara Shikoh is a vertical painting painted by, इसको इस Painting को बनाने वाले कौन थे, जो marriage procession of Dara Shikoh है, तो इसका क्रेडिट किसे जाता है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए हजी मदानी को इस Painting को बनाने का क्रेडिट जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो आपके साथ डिस्कस किए गए हैं। आई होप सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक जरूर करेंगे और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इवन फर्दर आपको किसी भी तरह की कोई रिक्वायरमेंट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा, मैं आपकी हर पॉसिबल हेल्प करूंगा। So thank you very much और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर देखिएगा। Have very nice day.